आज के इस वीडियो में बिना टाइम वेस्ट करे आप लोगों को फटाफट से पांच ऐसे फ्री सर्टिफिकेशन कोर्सेज के बारे में बताने जा रहा हूं, जो अगर आप लोग सीख लेते हो ना तो आपको डेफिनेटली काम के आएंगे ये कोर्सेज एंड बहुत काम के आएंगे, बिकॉज इन सब चीज़ों में काफ़ी अच्छा स्कोप रहने वाला है फ्यूचर में। आगे आने वाले दिनों में, आगे आने वाले सालों में आपको कहीं ना कहीं अच्छे खासे स्कोप देखने को मिल जाएंगे इन सब चीज़ों में। और इम्पॉर्टेंट भी है, बहुत सारे सेगमेंट, बहुत सारे सेक्टर में इन सब कामों को ज़रूरत है। तो अगर आप लोग सीख पाते हो तो आप लोगों के लिए डेफिनेटली हेल्पफुल होगा। देखिए, सबसे पहला हमारा जो चॉइस है वो है Ethical Hacking. तो बेसिकली ये एक आपको इंट्रोडक्शन वाला कोर्स दे रहा हूँ, यानी कि बिगिनर वाला कोर्स दे रहा हूँ, वो भी हिंदी में, ठीक है। अगर आप लोग और भी ज़्यादा इंटरेस्टेड हो Ethical Hacking सीखने में तो काइंडली कमेंट करिए और मैं आप लोगों के लिए अलग से फिर Ethical Hacking के बहुत सारे कोर्सेस आप लोगों के लिए लेके आऊँगा इसी चैनल पर। ओके, फिलहाल के लिए अगर आप लोग Ethical Hacking में सीखना चाहते हो, आपको जानना है कि एक्चुअली में Ethical Hacking होता क्या है, ठीक है, तो उस बारे में आप लोग यहाँ पे जान सकते हो। सबसे पहले मैं आपको देखो जितने भी लिंक्स मिलेंगे ना आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देने वाला हूँ, ठीक है, तो नीचे डिस्क्रिप्शन को चेक कर लीजिएगा। तो इस कोर्स का लिंक भी आपको वहीं पे मिलेगा, आप लोग आ जाना। अब देखिए, इस पेज को ओपन करने के बाद आपको कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। आपको जस्ट यहाँ पे ना Great Learning पे एक अकाउंट बना लेना है। मेरे केस में मैंने ऑलरेडी बना के रखा है। ओके, उसके बाद आप लोगों को एनरोल फॉर फ्री पे क्लिक करना है, लेकिन उससे पहले आप लोग कर लेना, सिंपली एनरोल हो जाएगा। एंड ये जो कोर्स है गाइस आप लोग देख सकते हो, एक बार एनरोल करिएगा फ्री में तो आपके पास लाइफ टाइम एक्सेस मिलेगा। दो घंटे का कोर्स है और कोर्स को कंप्लीट कर लेने के बाद आपको एक सर्टिफिकेट भी मिलेगा। जी हाँ, ये इस कोर्स में सर्टिफिकेट भी अवेलेबल है। कोर्स में कुछ ज़्यादा तो Ethical Hacking के बारे में नहीं सिखाया गया है, बट यहाँ पे कहीं ना कहीं आपको एक इंट्रोडक्शन, आपको एक लमसम आइडिया दिया गया है। ओके, तो आई होप आपको यहाँ पे Ethical Hacking अगर आप इंटरेस्टेड रखते हो, अगर आपको जानना है कि Ethical Hacking के दुनिया में और क्या-क्या एक्सप्लोर करना है इस दुनिया को, तो आप लोग डेफिनेटली कर सकते हो। तो मेरे केस पे मैं यहाँ पे आपको एनरोल फॉर फ्री पे क्लिक करके दिखा देता हूँ एंड आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा एनरोल हो चुका है। जितने भी सारे वीडियोस हैं वो अनलॉक हो चुका है। अब हम लोगों को ऑप्शन मिल जाएगा कि हम लोग एक एक करके ओपन करके देख पाएँ, ठीक है। एंड यहाँ पे जितने भी सारे वीडियो है वो एक एक करके आप लोग कंप्लीट कर लीजिएगा। लर्निंग मटेरियल में आपको एक पीडीएफ मिलता है, ये आप डाउनलोड कर सकते हो, नहीं भी कर सकते हो। यहाँ पे उसके बाद एक क्विज का ऑप्शन है, क्विज आपको एक देना है, आ, क्या पढ़े हो उस हिसाब से क्विज देना है। एंड फाइनली आपको सर्टिफिकेट क्लेम करने को यहाँ से मिल जाता है। तो ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, फ्री में ऑप्शन है ये आपके लिए, आप लोग डेफिनेटली इसमें कर सकते हो। अब देखो, इसमें कोई शक नहीं है कि Content Marketing का फ्यूचर नहीं है। आजकल जितने भी इंटरनेट में वीडियोज़ देख रहे हो, आर्टिकल्स देख रहे हो ब्लॉग में, वो सब कहीं ना कहीं Content Marketing को फोकस करता है। फॉर एग्जाम्पल Content Marketing अगर आप जानना चाहते हो, देखो कंटेंट क्या होता है, जितने भी हम लोग वीडियोस कंटेंट को चेक करते हैं, देखते हैं इंटरनेट पे, वो सब कंटेंट कहलाते हैं। लेकिन उसको यूज़ करके किस तरीके से मार्केटिंग किया जाता है, ये अगर आप सीख जाते हो तो कोई भी कंपनी कोई भी प्रोडक्ट या सर्विसेज सेल करने के लिए आपको Content Marketing का जॉब दे सकती है। एंड अगर आप ये कर सकते हो तो आपके लिए कहीं ना कहीं बहुत अच्छा खासा सैलरी के साथ जॉब तो रखा ही हुआ है, ठीक है। क्योंकि आजकल आपको पता होगा कोई भी कंपनी, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन चाहेगा कि आप उनके लिए मार्केटिंग करो और उनको फ़ायदा दिलवाओ, तो यही होता है बेसिकली। और Content Marketing क्या होता है, आपको एक, एक एग्जांपल देता हूँ। आपने कई बार देखा होगा बहुत सारे यूट्यूबर्स होते हैं जो यूट्यूब में वीडियो बनाते हैं लैपटॉप मोबाइल्स के बारे में, तो उन मोबाइल्स लैपटॉप्स के बारे में आप जानकारी लेते हो उन वीडियोज़ के थ्रू, और अगर किसी को पसंद आ जाता है तो वो सोचते हैं चलो इस मोबाइल को मैं खरीदूंगा। तो वही हुआ, कंपनी के लिए एक सेल जनरेट हुआ एंड उस कॉन्टेंट को यूज़ करके कंपनी ने एक सेल कर दिया, एक नहीं लाखों करोड़ों सेल कर देते हैं वो लोग, ठीक है। तो इस हिसाब से Content Marketing कहा जाता है। इसलिए मार्केटिंग का तो फ्यूचर है ही, इसमें कोई शक नहीं है। जब तक कंपनी रहेगा, जब तक ऑर्गेनाइजेशंस रहेंगे, चलेंगे, प्रोडक्ट सर्विसेज लोग बेचेंगे, तो मार्केटिंग का कोई भी एंड नहीं है, ठीक है। फ्यूचर में इसका वाहवाही लगा रहेगा। ओके, तो सिंपली आपको यहाँ पे एनरोल फॉर फ्री का ऑप्शन मिल जाएगा, इसका भी लिंक आपको वहीं पे मिल जाएगा। आप लोग इस कोर्स में काफ़ी कुछ सीखोगे, जैसे कि कंटेंट मार्केटिंग स्ट्रेटेजी, टूल्स क्या होते हैं कंटेंट मार्केटिंग को, कंटेंट एडिटिंग क्या होता है, यूजर बिहेवियर क्या होता है, ऐसे ऐसे। और ये जो कोर्स है ये आपको लाइफ टाइम एक्सेस तो मिलेगा ही एंड सर्टिफिकेट मिलेगा, और डेढ़ घंटे का कोर्स है इसमें, ये वाला आप देख लीजिए। तो डेढ़ घंटे में आपको पूरा मतलब प्रोफेशनल तरीके से तो कंटेंट मार्केटिंग नहीं सिखाया जाएगा, आपको बेसिक तरीके से सिखाया जाएगा। तो मैं तो आपको बताऊंगा कि आप इतना तो करिए, उसके बाद फिर हम लोग आगे और भी कोर्सेस लाएंगे। तीसरा जो कोर्स है हमारे पास, जो सर्टिफिकेशन कोर्स है हमारे पास, वो है Coursera की तरफ से, ठीक है। Coursera भी एक बहुत टॉप लेवल का ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म है, जहाँ पे दुनिया भर से लोग यहाँ पे कोर्सेज करते हैं, सीखते हैं और वो अपने लाइफ में इम्प्लीमेंट करते हैं। तो जो तीसरा कोर्स है Coursera की तरफ से, लिंक मिल जाएगा नीचे। और ये जो कोर्स है ये साइबर सिक्योरिटी का कोर्स है। आपको पता होगा जितने भी तरीके का इंटरनेट कंपनीज हैं उन लोगों को सिक्योरिटी चाहिए, अपने सर्वर्स को, अपने वेबसाइट्स को, अपने डेटाबेसेस को ऑनलाइन थेफ्ट, ऑनलाइन हैकर लोगों से बचाना है, तो इस हिसाब से उन लोगों को सिक्योरिटी चाहिए, ठीक है। तो आप बेसिकली वही वाला फील्ड पे काम कर सकते हो साइबर सिक्योरिटी सीखने के बाद। अब देखिए इसमें इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि ये जो कोर्स है ये कोर्स यूनिवर्सिटी ऑफ मैरीलैंड ने बनाया है, ठीक है, जो कि आप एक बार गूगल पे सर्च करके देख लो ये कहाँ का कोर्स है। ये किसी फॉरेन कंट्री का यूनिवर्सिटी है, यूनिवर्सिटी जो बड़े बड़े यूनिवर्सिटीज़ होते हैं तो वहाँ का उस लेवल का ये कोर्स है। ओके, आपको मैं थोड़ी देर में दिखा भी देता हूँ। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हो हंड्रेड परसेंट ऑनलाइन कोर्स है और जो सर्टिफिकेट आपको मिलेगा वो आपको अपॉन द कंप्लीटेशन एक शेयरेबल सर्टिफिकेट मिलेगा पीडीएफ के रूप में, लेकिन सर्टिफिकेट फ्री नहीं होता है, वो भी मैं आपको थोड़ी देर में डिस्कस कर लेता हूँ। और ये जो कोर्स है बाईस घंटे का कोर्स है गाइस, और इंग्लिश में कोर्स है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको एनरोल फॉर फ्री का ऑप्शन मिलता है, उससे पहले आपको साइन अप साइन इन कर लेना होगा। तो यहाँ पे एनरोल फॉर फ्री पे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा परचेस करना है। अगर आपको सर्टिफिकेट चाहिए तो आपको इस कोर्स को परचेस करना पड़ेगा, जिसका दाम यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज में डिफरेंट डिफरेंट सर्टिफिकेट के दाम होते हैं। बट अगर आपको सिर्फ सीखना है, साइबर सिक्योरिटी सिर्फ सीखना है, तो आप लोग इस वाले ऑप्शन को चूज़ कर सकते हो। अगर आप लोग परचेस करते हो तो आपको जो सर्टिफिकेट मिलेगा वो Coursera की तरफ से मिलेगा और इसमें यूनिवर्सिटी ऑफ मैरीलैंड छपा हुआ रहेगा, यानी कि फुल्ली वेरीफाइड सर्टिफिकेट ही मिलेगा।
बट अगर आपको सिर्फ सीखना है तो यहाँ पे आप कर सकते हो एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर सकते हो। मैं जस्ट आपको इतना ही बता रहा हूँ कि साइबर सिक्योरिटी जो है वो उसका फ्यूचर बहुत अच्छा है, आगे जाके बहुत काम आएगा इस फील्ड पे, तो डेफिनेटली ये एक अच्छा ऑप्शन है। सिंपली यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने फ्री वाला को यूज़ करके एनरोल कर लिया। यहाँ पे देख सकते हो यूनिवर्सिटी का लोगो है, तो कोर्स मटेरियल यहाँ पे मुझे शो कर रहा है। तो एक एक करके अब हम लोग कोर्स स्टार्ट कर सकते हैं। यहाँ पे गेट स्टार्टेड पे क्लिक करने के बाद आपको मैं दिखा भी देता हूँ, ठीक है, एक मिनट देख लीजिए। देखिए, अगर आपको लग रहा है कि ये जो कोर्सेस होते हैं ये सब अनप्रोफेशनल कोर्सेस होते हैं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये जो कोर्सेस होते हैं वो यूनिवर्सिटीज़ के टीचर्स लोगों के द्वारा ही बनाया जाता है, ठीक है। तो बहुत ही प्रोफेशनल कोर्सेज होते हैं इनका। डेफिनेटली वहाँ के जो फॉरेन के जो टीचर्स होते हैं, प्रोफेसर्स होते हैं, उन लोगों की तरफ से अगर आपको कोर्सेज मिल रहे हैं यहाँ पे फ्री में सीखने को, तो डेफिनेटली आप लोग कर सकते हो, आपके लिए बहुत अच्छा साबित होने वाला है। फॉलोइंग दैट यहाँ पे हमारा जो चौथा कोर्स है वो है फाइनेंशियल मार्केट का। तो ये कोर्स बेसिकली उन लोगों के लिए है जो लोग बिजनेस के फील्ड में जाना चाहते हैं। बिजनेस के फील्ड के हिसाब से मेरा बोलने का ये मतलब है कि जो लोग बिजनेस स्टडीज़ करते हैं और उसके बाद बड़े बड़े कॉर्पोरेट ऑफिसेस में या किसी कंपनी के मैनेजमेंट लाइन में वो वो फिनेंसिंग लाइन में जाना चाहते हैं, उन लोगों के लिए बेसिकली ये जो कोर्स है होने वाला है, क्योंकि ये कोर्स आपको फाइनेंस के ऊपर ही जानकारी देगा, फाइनेंशियल मार्केट्स। और ये जो कोर्स है ये येल यूनिवर्सिटी, इसका भी आप लोग गूगल पे सर्च कर सकते हो एक बार, आपको पता चल जाएगा कितने अच्छे अच्छे यूनिवर्सिटीज़ है फॉरेन कंट्री में। तो ये कोर्स मैंने ऑलरेडी एनरोल करके रखा है। देखो सेम प्रोसेस है एनरोल करने का, आप लोग कर सकते हो, ठीक है। इसको भी मैंने एनरोल करके रखा है एंड इसका एक बार मैं आपको दिखाना चाहूँगा कोर्स मटेरियल, एक वीडियो ओपन करके दिखाता हूँ। देखिए गाइस, जो फॉरेन कंट्रीज़ में जो फॉरेन कंट्रीज़ में वहाँ पे यूनिवर्सिटीज़ में लाइव क्लासेस चलते हैं, उन्हीं के वीडियो लेक्चर्स यहाँ पे आपको मिल रहे हैं। यानी कि हम लोग यहाँ पे इंडिया पे घर बैठे-बैठे इन कोर्सेज़ को कर सकते हैं वहाँ से। ओके, तो बहुत ही प्रॉफिटेबल है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। अगर आपको फ्री में इतना नॉलेज मिल पा रहा है तो सही बात है। जो लास्ट कोर्स है हमारे पास वो तो देखो यार इसमें कोई शक ही नहीं है, क्योंकि इसमें पाइथन को यूज़ करके और स्टैटिस्टिक्स को यूज़ करके फिनेंशियल एनालिसिस करना सिखाया गया है। तो ये भी सेम सेगमेंट का कोर्स है, वही फाइनेंस वालों के लिए है, ठीक है। और ये जो कोर्स है आप देख सकते हो the Hong Kong University of Science and Technology. अब इसमें कोई शक नहीं है, आप गूगल करो, गूगल करके आपको पता चल जाएगा ये सब कितने बड़े बड़े यूनिवर्सिटीज़ हैं। तो इस कोर्स को भी आप लोग कर सकते हो गाइज, एंड सेम तरीके के ऑप्शन मिलेंगे। इसको अगर फ्री में करना है तो फ्री में कर सकते हो, सर्टिफिकेट चाहिए तो सर्टिफिकेट का पेमेंट करना होगा। ओके, तो आई होप गाइज आप लोगों को बहुत अच्छा खासा यहाँ पे कोर्सेज मिले हैं। और भी ज़्यादा कोर्सेज अगर आप लोगों को चाहिए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और नीचे कमेंट करके बताइए कि और किस किस टाइप के कोर्सेज आप लोगों को चाहिए। बाकी अगर आप लोग इन टीचर्स, इन प्रोफेसर्स को जानना चाहोगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो, एसोसिएट प्रोफेसर हैं ये और कहाँ के हैं वो भी आप यहाँ पे देख सकते हो। तो इसमें कोई शक नहीं है, ये बहुत अच्छे अच्छे कोर्सेज होते हैं, डेफिनेटली बहुत ही प्रोफेशनल जगह से ऑफर किया जाता है आप लोगों तक। तो एक बार ट्राई कर सकते हो, बहुत ज़्यादा प्रॉफिटेबल होने वाला है आपके लाइफ के लिए। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ।